नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि यूएसए अब अपना F-35 stealth fighter jet United Arab Emirates को दे सकता है। तो दोस्तों, ये भी आइडिया लगाया जा रहा है कि India अगला देश हो सकता है जिसके साथ में ये डील की जा सकती है fifth generation stealth fighter jet के लिए, क्योंकि चाइना के साथ लगातार स्टैंड ऑफ चल रहा है। ऐसे में एक ऐसे फाइटर जेट की जरूरत पड़ सकती है। तो आज हम इसी को डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सीनियर एडवाइजर जो कि यूनाइटेड स्टेट के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के लिए है, जिनका नाम जेरेड कुशनर है, वे अभी यूएई के अंदर आए थे और उन्होंने शायद एक डील साइन की है जिसके अंदर F-35 fighter jet supply किए जाने हैं इस देश को। हालांकि इसके लिए विरोध भी है अमेरिका के अंदर और स्पेशली दोस्तों इसराइल का भी इसके अंदर विरोध हो सकता है। और दोस्तों, वे अल दाफरा बेस के अंदर पहुंचे जो यूएई के अंदर स्थित है और यहाँ पर कई बार F-35 को ठहराया गया है। यहाँ पर और भी अमेरिका के कई रिफ्यूलिंग प्लेन और ड्रोन्स भी यहाँ पर ठहरे हैं और हमारा राफेल जब फ्रांस से आया था तो यहीं पर रुका था। तो ऐसे में दोस्तों, मुख्य एजेंडा तो नहीं बताया जा रहा कि F-35 की सेल है, लेकिन फिर भी गुपचुप बातें ये आ रही हैं कि F-35 deal के ऊपर बात की गई है। लेकिन दोस्तों, जहां तक बात आती है India की, तो India US का एक एलाई है और इसराइल के साथ में भी बहुत ही अच्छे रिलेशन है India के। तो ऐसे में India को F-35 fighter jet देने के अंदर किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अमेरिका बड़ी आसानी से ये फाइटर जेट India को दे सकता है। और दोस्तों, आपको बता दें कि India ने 36 डसोल्ट के Rafale फाइटर जेट खरीदे थे 60,000 करोड़ के अंदर। तो इससे पहले जब एमएमआरसीए के तहत फाइटर जेट चुने जाने थे तो उसके अंदर लॉकहीड मार्टिन का F-16 भी शामिल था और इसके अलावा दोस्तों वो F-35 की भी बात थोड़ी बहुत कर रहा था, लेकिन उस समय India की रिक्वायरमेंट ऐसी नहीं थी। और दोस्तों, Rafale को चुना गया है तो Rafale की बात करें तो ये 4.5 जनरेशन का फाइटर जेट है और एक ओमनी रोल फाइटर जेट है, ट्विन इंजन फाइटर जेट है। इसकी अगर खासियत की बात करें तो ये एयर सुपरमेसी के अंदर, इसके अलावा aerial reconnaissance, ground support, in depth strike, anti ship strike, nuclear deterrence mission, सभी तरह के मिशन कर सकता है और चाइना और पाकिस्तान को टक्कर दे सकता है। वहीं दोस्तों F-35 के कंपैरिजन में अगर इसके अंदर कोई कमी है तो सबसे बड़ी कमी है स्टेल्थ टेक्नोलॉजी की। और इसके अलावा दोस्तों इस फाइटर जेट के अंदर बहुत ज़्यादा एजिलिटी है, यानी कि फुर्ती है और स्पीड भी बहुत ज़्यादा है। इसके अंदर फुल्ली फ्यूज्ड सेंसर इंफॉर्मेशन है, नेटवर्क एनेबल्स ऑपरेशन ये कर सकता है, एडवांस्ड सस्टेनमेंट भी है। और अगर ये सारी खासियत इंडियन एयरफोर्स को मिल जाती है तो उसकी एबिलिटी सुपीरियर हो जाएंगी और वो चाइना के J-20 से कंफर्म आउट परफॉर्म कर सकता है। जैसा कि हम जानते हैं कि J-20 अभी Rafale के मुकाबले भी कंफर्म नहीं है कि कैसा है, लेकिन F-35 आने का मतलब होगा कि India के हाथ में वो पावर आ गई है कि वह चाइना को आसानी से हरा सकता है। और चूंकि दोस्तों India इस समय पाकिस्तान और चाइना दोनों से जूझ रहा है, टू फ्रंट वार का खतरा है, ऐसे में US भी दोस्तों चाइना की तरफ लगा हुआ है साउथ चाइना सी से और अपनी रीजनल एलाइज को सपोर्ट करता रहता है। तो ऐसे में दोस्तों ये कॉस्टली जरूर होगा, लेकिन F-35 मिलने का सीधा सा मतलब होगा कि India को एक वो पावर मिल गई है जिससे वह इन दोनों देशों का मुकाबला बड़ी आसानी से कर सकता है। और इससे पहले दोस्तों 2018 के अंदर मीडिया के अंदर ये रिपोर्ट्स आई थी कि इंडियन एयरफोर्स ने लॉकहीड मार्टिन को कहा है कि वह अपने F-35 की कैपेबिलिटी के बारे में उन्हें ब्रीफ करें। और जैसी दोस्तों F-35 की डिमांड आ रही है तो ऐसे में India का उसकी तरफ इंटरेस्ट होना कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन चूंकि हम बड़े कस्टमर रहे हैं रशियन फाइटर जेट के और नया एक फाइटर जेट खरीदना अमेरिका से, उसके अंदर बहुत सी प्रॉब्लम भी हो सकती है और इसके अलावा बहुत सा इंफ्रास्ट्रक्चर और हर तरह की ओवरऑल फैसिलिटी भी लगानी पड़ेगी। तो स्टार्टिंग के अंदर दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा महंगा हो सकता है, लेकिन हमें ये लेना चाहिए क्योंकि ये एक स्टेल्थ फाइटर जेट है। हालांकि दोस्तों ये लगता नहीं है कि India इसे खरीदेगा क्योंकि दोस्तों महंगा तो ये है ही है, लेकिन India खरीद सकता है, लेकिन India की प्रोसेस भी बहुत ही स्लो है। तो इस समय दोस्तों अगर चाइना के साथ ज़्यादा टेंशन होती है तो शायद India इसके ऊपर विचार कर भी सकता है, क्योंकि दोस्तों तीन एशियन नेशन जिसके अंदर साउथ कोरिया, जापान और सिंगापुर है, उनका इसके अंदर इंटरेस्ट है, वे इसे यूज भी करते हैं। और अभी साउथ कोरिया ने F-35B को परचेज करने के लिए भी इशारा दिया है, जो कि दोस्तों एयरक्राफ्ट कैरियर से भी उड़ान भर सकता है। वहीं दोस्तों F-35B नेवी के लिए खरीदा जा सकता है। ये फिफ्थ जनरेशन जेट तो है ही है, इसकी स्पीड भी मैक 1.6 से ज़्यादा है, यानी कि ये वन और हाफ टाइम ज़्यादा स्पीड है साउंड से। और इसके अलावा वर्टिकली लैंड करता है दोस्तों, सीधा जैसे हेलीकॉप्टर लैंड करता है। और साथ ही दोस्तों ये दो एयर टू एयर मिसाइल और इसके अलावा दो एक हज़ार पाउंड के गाइडेड बॉम्ब भी अपनी इंटरनल वेपन बे के अंदर लेके जा सकता है। और दोस्तों अंत में मैं ये कहना चाहूंगा, डिसीजन तो मुश्किल है, हालांकि India अपना AMCA बना रहा है। अगर एग्जैक्ट हमें आइडिया जरूर लगाना चाहिए कि AMCA हमारा कब तक आएगा और अगर हम F-35 की डील करते हैं तो ये हमें कितने टाइम पे मिल जाएगा, क्योंकि हमारा ये विवाद जो अभी चल रहा है ऐसे में हमें इस फाइटर जेट की जरूरत अभी चाहिए। हालांकि अभी India अग्रेसिव मोड के अंदर आ चुका है और चाइना को जवाब दे रहा है और हमारे पास जो भी फाइटर जेट है उससे हम उसका मुकाबला करने में सक्षम है। और दूसरी बात दोस्तों, अगर फाइटर जेट खरीदा जाता है तो कम से कम एक साल उसके अंदर ट्रेनिंग के लिए चाहिए, उसके साथ में पारंगत होने के लिए। तो ऐसे में ये बात जरूर है, हमें फ्यूचर के लिए अगर सोचें तो F-35 का विचार किया जा सकता है। धन्यवाद, जय हिंद।